आज हम वातरक्त के बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन इसके पहले कल आम बात पर चर्चा की गई थी, उसमें कुछ प्रश्न उपस्थित हुए हैं। डॉक्टर नीलेश निगम ने जिज्ञासा प्रकट की है कि पंचकोल क्षारवस्ति में कंटेंट्स क्या-क्या होना चाहिए। तो पंचकोल क्षार में जैसे नाम से स्पष्ट है, पंचकोल के द्रव्य चव्य, चित्रक, शुंठी, पिपली और पिपली मूल। इसमें हम अम्लवेतस और एरंडमूल और मिलाते हैं। प्रत्येक को 30-30 ग्राम ले लीजिए, आठ गुना पानी डाल करके काढ़ा बनाइए, लगभग 400 एम एल या 300 एम एल। उसमें सैंधवादी तैल 50 एम एल, शहद 50 एम एल, 100 एम एल गोमूत्र और यवक्षार 5 ग्राम, इनको मिलाकर के विधिवत बस्ती तैयार करें और इस बस्ती का उपयोग आप अपने चिकित्सा में कर सकते हैं। सुनीता राणा, सुनीता राणा ने पूछा है, स्त्री रोग और बाल रोग में पंचकर्म की प्रैक्टिस बिल्कुल कर सकते हैं। सिर्फ काय चिकित्सा में पंचकर्म का उल्लेख नहीं है। काय, बाल, ग्रह, ऊर्ध्वांग, सल, दंष्टा, जरा, वृषान जो अष्टांग आयुर्वेद हैं उन सब में पंचकर्म कराने का उल्लेख है। और ख़ास तौर से स्त्री रोग में तो अत्यधिक मात्रा में पंचकर्म का प्रयोग किया जाता है। श्वेत प्रदर में बस्तियों का उल्लेख है, स्तंभक बस्तियों का उल्लेख है। बच्चे पैदा न हो उसमें हम उत्तर बस्ती लगाते हैं और उत्तर बस्ती के माध्यम से हम पेशेंट को लाभ दे सकते हैं इनफर्टिलिटी केस में। बाल रोग में तो हर स्थिति में, हर स्टेज में पंचकर्म कराया जा सकता है। बाल पक्षवध में षष्टिशाली श्वेत, अनुवासन बस्ती का प्रयोग। बस ये ध्यान रखें आयु कितने साल की उतने हिसाब से, जैसे वमन और विरेचन 10 वर्ष के नीचे बालक को नहीं कराना है। रक्तमोक्षण भी बालकों में नहीं कराया जा सकता। तो योग और अयोग का विचार करते हुए पंच का, पंचकर्म का प्रयोग स्त्री रोग में और बाल रोग में दोनों में ही कर सकते हैं। नीना गुप्ता ने जानना चाहा है पार्किंसंस में क्षीर बस्ती की उपयुक्तता।
पार्किंसंस में यदि आपको क्षीर बस्ती देना है तो इसमें आपको सिद्ध बस्ती का प्रयोग करना पड़ेगा। यव, कोल, कुलत्थ, पिपली, मधुयष्टि और इसमें हम अश्वगंधा और केवाच बीज ये और मिलाते हैं। फिर मैं रिपीट करता हूँ, अश्वगंधा, केवाच बीज, यव, कोल, कुलत्थ, पिपली और मुलैठी, इनका काढ़ा बना लें। मान लीजिए आपने 200 सौ एमएल काढ़ा बनाया तो 200 सौ एमएल दूध डाल दीजिए। दूध शेष रहने तक इसको पकाएं और फिर इसमें पंचतिक्त घृत या शतावरी घृत, शहद 50 एम एल, शतावरी घृत भी 50 एम एल, सैंधव 5 ग्राम मिला करके विधिवत बस्ती दी, दी जा सकती है। पार्किंसंस में बहुत ही अच्छा लाभ करती है। गिरिराज प्रसाद शर्मा जी ने पूछा है तिक्त क्षीर बस्ती के कंटेंट्स। तो जैसा कि आप जानते हैं किरात तिक्तम तिक्ता मुस्ता परपट को अमृता, चिरायता, कुटकी, मुस्तक, परपट और अमृता अर्थात गिलोय। इसमें हम शतावरी और मुलैठी और मिला देते हैं तो इसका प्रभाव और अधिक बढ़ता है। फिर से मैं रिपीट करता हूं, चिरायता, कुटकी, मुस्तक, परपट और गिलोय, मुलैठी और शतावरी, प्रत्येक को 30-30 ग्राम लेकर के काढ़ा बना लें। मान लीजिए 200 सौ एम एल काढ़ा बनाए तो 200 सौ एम एल दूध डाल दें। दूध शेष रहने तक इसको पकाएं। फिर इसमें शतावरी घृत या पंचतिक्त घृत 50 एम एल, पचास एम एल शहद और सैंधव 5 ग्राम मिला करके तिक्त क्षीर बस्ती आप तैयार कर सकते हैं। डॉक्टर चित्रा बंसोड़े ने क्रॉनिक कंडीशन के बारे में जानना चाहा है, तो निश्चित रूप से हमारे पास क्रॉनिक कंडीशन के ही रोगी ज़्यादातर आते हैं और पंचकर्म की चिकित्सा निश्चित रूप से क्रॉनिक डिसीजेज में अत्यधिक लाभ प्राप्त होती है। डॉक्टर योगेश दत्त शर्मा जी ने पूछा है कि उच्च रक्तचाप में यदि हम बस्ती दें और उसमें सेंधव मिलाएं तो क्या इसमें नुकसान हो सकता है? तो मैं आपको बताऊं, चूँकि सेंधव गुदा मार्ग से हम दे रहे हैं, वहाँ पर जठराग्नि की क्रिया नहीं होती है। हाँ, मुख मार्ग से देते हैं तो कई बार परेशानी हो सकती है, लेकिन बस्ती में देने से अगर संधिवात आप डालते हैं सेंधव तो किसी भी प्रकार का कोई नुकसान होने की संभावना नहीं है।
प्रवेश श्रीवास्तव जी ने पूछा है, क्या आमवात में जलव का उच्चारण करा सकते हैं? बिल्कुल करा सकते हैं, बहुत लाभ प्राप्त होता है, क्योंकि इतना शोथ होता है, इतना तनाव होता है जॉइंट्स में, उष्णता होती है। आप टच करेंगे आमवात के रोगी के संधियों में तो आपको तलवे में, हथेली में बहुत उष्णता की अनुभूति होगी। निश्चित रूप से वहाँ दाह युक्त वेदना होती है और ऐसी अवस्था में जलव का उच्चारण बहुत ही लाभप्रद है। इसके साथ ही श्रृंग या अलाबू का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन आजकल ये करते नहीं हैं कोई। आजकल तो कप, कपिंग, कपिंग में विभिन्न प्रकार के शीशे के या प्लास्टिक के कप होते हैं, उसमें वैक्यूम क्रिएट करके रक्त विश्रावण किया जाता है। इससे निश्चित रूप से लाभ होता है। डॉक्टर भावना भट्ट ने जानना चाहा है कि गृध्रसी को हम कैसे समझें कि आमवात जन्य है कि संधिवात जन्य है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अब आप देखिए, आमवात का पेशेंट यदि होगा तो सिर्फ कटिगत आमवात नहीं होगा, उसको जानु संधि में भी शूल होगा, गुल्फ संधि में शूल होगा, सोफ होगा। इससे आप आसानी से आमवात और संधिवात में डिफरेंस महसूस कर सकते हैं। और गृध्रसी जहाँ से उत्पत्ति होती है, जैसा मैंने बताया था, L four, L five, S one, S two, S three, उस एरिया में दबाने से अत्यधिक वेदना हो तो समझ लीजिए आमवातजन्य है। ऐसे लक्षणों को जान करके आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। भव्य गोयल ने जिज्ञासा प्रकट की है कि तिली तैल में सैंधव क्यों मिलाया जाता है, आपने क्यों मिलाया? तो सैंधव मिलाने से एक तो सद्यः स्नेह होता है और दूसरा अनुवासन वस्त्र की कार्मुकता की वृद्धि हो जाती है, इसलिए अनुवासन वस्ती में सैंधव तैल मिलाना चाहिए। उपनाह में बंधन जरूरी है क्या? तो जरूरी नहीं है। अगर अधिक देर तक रोगी बैठा रहे चार पाँच घंटे तक उपनाह लगा करके तो निश्चित लाभ होगा, लेकिन प्रैक्टिकली अगर थोड़ा भी मूवमेंट किया तो उपनाह में जो द्रव्य लगाए हैं आपने वो निकल जाते हैं, झड़ जाते हैं सूखने पर। इसलिए हल्का से व्रण पट्टन बंधन करना चाहिए, बहुत ज़्यादा मोटा बंधन नहीं करना है। दीपन पाचन औषधियाँ कब तक देना चाहिए? तो ये आपको मालूम है कि निरामावस्था प्राप्त करने के लिए दीपन पाचन औषधियों का प्रयोग किया जाता है। तो एक सामान्यतः परीक्षण हम रोगी में करते हैं, पूछते हैं उससे कि जब आप मल प्रवृत्ति करने जाते हो उसके बाद जब पानी डालते हो तो आपका मल आसानी से नीचे चला जाता है कि नहीं। यदि वो चिपका रहता है तो समझ लीजिए आम है, और आसानी से चला जाता है नीचे की ओर तो वो निराम है, ऐसा आपको समझना चाहिए। दूसरा, लक्षणों के द्वारा भी आपको समझना चाहिए। स्रोतो विशुद्धेन्द्रिय संप्रसादु लघुत्तम ऊर्जा नाम्यत्वम प्राप्तिश्च विटपित्त श्लेष्मालाम सम्यक विरक्त भवित क्रमेण, इस तरीके से आप जान सकते हैं। आम के लक्षण अगर रोगी में है तब तक वो तीन दिन, पाँच दिन भी हो सकता है, लेकिन सामान्यतः तीन से पाँच दिन में निराम अवस्था प्राप्त हो जाती है। पिरवानी हसन जी का जो प्रश्न है वो स्पष्ट नहीं है, कृपया फिर से उसको लिख के भेजेंगे। एक और प्रश्न पूछा उन्होंने, प्राकृत दोष या विकृत दोष कैसे जानेंगे? बड़ा अच्छा प्रश्न है। प्राकृत दोष में तो रोग उत्पन्न होंगे ही नहीं, हमेशा जब दोषों में विकृति होती है तभी रोग उत्पत्ति की होती है, क्षय हो या वृद्धि हो। अगर रोगी में कोई कष्ट नहीं है तो प्राकृत दोष, रोगी में कष्ट है तो विकृत दोष, सीधे सी परीक्षण है इसमें। विमल मेहता जी ने एक प्रश्न पूछा है जो स्पष्ट नहीं है। दूसरा प्रश्न उन्होंने पूछा है कि जीर्ण आमात में स्नेहयुक्त चिकित्सा या स्वेदन क्यों करते हैं? वो इसलिए कि नवीन में कफ और आम की वृद्धि अधिक मात्रा में होती है एक्यूट कंडीशन में, लेकिन जब क्रॉनिक हो जाता है, जब उसमें व्यक्ति में एंकिलोसिस डेवलप हो जाती है, संधियों में विकृति उत्पन्न हो जाती है, तो आम का जो लक्षण है वो दिखते नहीं हैं, इसलिए स्नेह युक्त स्वेदन करा सकते हैं। और फिर स्वेदन तो करा ही रहे हैं ना, उष्ण चिकित्सा दे रहे हैं, तो आम अगर है भी थोड़ा बहुत तो वो नष्ट हो सकता है। अतः स्नेहयुक्त स्वेदन हम बिल्कुल करा सकते हैं। चित्रा बंसोड़े जी का भी प्रश्न स्पष्ट नहीं है, कृपया कल पुनः आप लिख करके भेजें, निश्चित रूप से समाधान करने का प्रयास किया जाएगा। अब आइए, कुछ चिकित्सकों ने बड़े ध्यान से इस कार्यक्रम को देखा है। Doctor Utkarsh Verma, J N Nautiyal, Prerit Goyal ji, Vikesh Jaiswal ji, Prabhat Patel ji, Jitendra Verma, Ajayta Chinna, Naveen Upadhyay और सत्येंद्र पाल ने भी इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, सराह रहे हैं। आप सबको हार्दिक हार्दिक धन्यवाद। अब आइए वात रक्त के बारे में चर्चा करेंगे। वात एवं रक्त अपने अपने कारणों से प्रकोप करके रोग उत्पत्ति करता है, इसलिए इसको वात रक्त कहते हैं। वायु प्रबद्धो वृद्धेन रक्तेना वारिता पति क्रुद्धा संदूषेत रक्तम तज्ञेयम वात शोणिचम। कभी कभी रक्तगत वात के द्वारा कंफ्यूजन पैदा होता है, जबकि उसमें वात की दृष्टि होती है, रक्त का दूषण नहीं होता है और उसके लक्षण भी भिन्न है। रुजस तीव्र ससंताप वैवर्णम कृस्ता रुचि गात्रे चारों से भुक्तस्य स्तंभस्य अस्रगते अनिले।
लक्षण भिन्न है। एक साथ वात और रक्त अपने अपने कारणों से दूषित होने के कारण वात रक्त की उत्पत्ति होती है, इसलिए रक्त रक्तगत वात से यह पृथक है। इसमें शोथ, शूल और विवर्णता ये तीन मुख्य लक्षण वात रक्त में प्राप्त होते हैं। पर्याय में देखें तो वात शोणित, खुड्डक रोग, वात बलास और आढ्यवात, ऐसा कहा जाता है कि ये संपन्न व्यक्तियों में यह रोग होता है, इसलिए इसको आढ्यवात कहा जाता है। निदानों में नजर डालें तो वात प्रकोपक निदान अलग है। ऐसी सवारी जिसमें पैर लटके रहें, जैसे हाथी ऊंट की सवारी करना, घोड़े की सवारी करना, मोटरसाइकिल की ज़्यादा सवारी करना, स्कूटर की ज़्यादा सवारी करना, जिसमें पैर लटका रहे ज़्यादा देर तक, इन कारणों से वायु का प्रकोप होता है। और साथ में विदग्ध आहार का सेवन करें। विदग्ध आहार लवण, अम्ल, कटु, उष्ण, तीक्ष्ण, ऐसे निरंतर द्रव्यों का सेवन करता रहे तो पृथक पृथक कारणों से वात का और पित्त का प्रकोप होता है। ये इसके निदान है। हस्तस्योष्ट्रैर्गच्छ तस्यास्न तस्य विदह्यन्नं स विदाहो वसनस्य कृष्णं रक्तं वहदत्ताचु तच्च सृष्टं दोष्टं पादयोश्चेति तो तत्संप्रक्तं वायुना दूषतेन तत्प्रबल्याद उच्यते वातरक्तम। संप्राप्ति यदि देखें तो इसमें स्वकारणों से वायु और पित्त का प्रकोप दूषित होना, रक्त बढ़ करके वायु का मार्ग रोक लेता है, जिससे वायु की वृद्धि और अधिक होती है। ये वृद्ध वात या दूषित वात और रक्त पूरे शरीर में वहन करता है। बाद में जहाँ जहाँ टेढ़े स्थान हैं, जहाँ जहाँ संधियाँ हैं, वहाँ ये दोष स्थिर हो जाते हैं, स्थान संश्रय करते हैं और संधियों में प्रायशः वेदना उत्पन्न हो जाती है। प्रायशः पैर की अंगूठे से या हाथों के मध्यांगुली से यह रोग प्रारंभ होता है और धीरे धीरे ऊपर गति करते हुए संपूर्ण संधियों में इसके लक्षण प्राप्त होने लगते हैं। अधिकतर जो छोटी संधियां हैं उससे प्रभावित होती हैं। पादयोः मूलमास्थाय कदाचित हस्तयोऽपि आखो विषमयु क्रुद्धम तद्देहम उपसर्पति। जिस प्रकार मूसक विष होता है वो धीरे धीरे ऊपर की ओर, शरीर के ऊपर की ओर आता है, वैसे ही वात रक्त में ये लक्षण मिलते हैं।
आप रोगी की हिस्ट्री लेंगे तो कभी कभी बताएगा कि हम जब सो रहे थे शुरू में तो कोई तकलीफ नहीं हुई और मध्य रात में अचानक अंगूठे में वेदना प्रारंभ हो गई और ऐसी वेदना जिसको हम सह नहीं सकते, इस प्रकार वेदना और दाह की उत्पत्ति कभी-कभी हो जाती है। और ये ज़्यादातर संधियों में होता है, क्योंकि संधियाँ टेढ़ी होती हैं, वहाँ जो है दोष इकट्ठा हो जाते हैं। जैसा चरक ने कहा है, रक्त मार्ग निहंत्यासु शाखा संधिस्व मार्गताः निवसान अन्योन्यम आवार वेदना भी हरेषु। समान लक्षणों में देखें तो संधियों में शोफ, विवर्णता और शूल, ये मुख्य लक्षण मिलते हैं। अगर उसमें पित्तानुबंध है तो उसमें दाह, प्यास ज़्यादा लगना, मूर्छा आदि लक्षण मिल सकते हैं। कफ का अनुबंध है तो उसमें स्तिमिता, गीलापन महसूस होना, शोथ, गौरवता, आलस्य आदि लक्षण मिल सकते हैं। यदि वायु के लक्षण हैं तो उसमें तीव्रता से वेदना ज़्यादा होगी, स्फुरण होगा, ये लक्षण रोगी में प्राप्त हो सकते हैं। उसके पहले पूर्व में, पूर्व के रूप में श्वेत का अधिक आना या ना आना, कृष्णता, स्पर्श का ज्ञान नहीं होना और विवर्णता आदि लक्षण मिलते हैं। इसका आधुनिक दृष्टि से विचार करें तो ये जेनेटिक अथवा मेटाबॉलिज्म के दुष्परिणाम से यह रोग उत्पन्न होता है, इसलिए इसको मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स कहते हैं। प्यूरिन एक प्रोटीन होता है, इसका मेटाबॉलिज्म यदि अच्छा ना हो तो इसमें यूरिक एसिड की मात्रा अधिक बनने लगती है। सामान्य मात्रा यूरिक एसिड की एक से तीन मिलीग्राम तक है, लेकिन यदि बढ़ जाए आठ या नौ या दस हो तो रोगी में वेदना अधिक होने लगती है। और सोडियम बाइयूरेट क्रिस्टल्स ये संधियों में जमना प्रारंभ हो जाते हैं और वहाँ पर वेदना को उत्पन्न करते हैं। और यह व्याधि आवेगजन्य है। वेग आता है, एक हफ्ता ठीक, एक हफ्ता रहेगा, इसके बाद फिर ठीक हो जाता है, फिर पुनः वेग आता है, इसे पुनः पुनः इसमें वेग आते हैं और अधिक वेग आने पर फिर संधियों में स्थायी विकृति हो जाती है, रोगी को बहुत कष्ट होता है। कहने का तात्पर्य है कि ऐसे रोगियों को प्रोटीनस सब्सटेंस बिल्कुल मना कर देना चाहिए, क्योंकि प्रोटीन का मेटाबॉलिज्म इस रोग में ठीक से नहीं होता है, इसलिए ये रोग उत्पन्न होता है।
भेदों में देखें तो इसके उत्तान, गंभीर और उभय। उत्तान मीन्स जब मांस और त्वचा में दोष स्थित हो तो उत्तान वातरक्त होता है। गंभीर वातरक्त जब मांस, मेद, अस्थि गंभीर धातुओं में दोषों का प्रभाव पहुंचता है और वो बहुत ही कठिन वेदना होती है, ऐसे में वेदना असहनीय वृश्चिक दंशवत वेदना होती है, ये उत्तान स्वरूप का है। दोषानुसार इसके आठ भेद किए हैं, वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज, रक्तज और द्विदोषज। तो दोषों के लक्षण के आधार पर डायग्नोज करके हमको चिकित्सा करना है। उपद्रव में अनिद्रा, आरोचक, मूर्छा, श्वास और मांस का सड़ना, और जब अत्यधिक उपद्रव होते हैं तो मांस सड़ करके पुए निकलना प्रारंभ कर देता है। ये असाध्य की श्रेणी में है और ये भयंकर उपद्रव रोगी में उत्पन्न हो सकते हैं। अब आइए चिकित्सा के बारे में थोड़ा जानेंगे। यदि उत्तान स्वरूप का वात रक्त है तो उसमें लेप, अभ्यंग, सेचन, अवगाहन और रक्त मोक्षण कराना चाहिए। बहुत सारे लेपों का वर्णन आचार्यों ने वर्णन किया है। इसमें मुलहटी, पीपर का छाल, जटामांसी और गूलर का छाल, इनको दुग्ध में पीस करके या पानी में पीस करके लेप लगाएं, इससे तुरंत लाभ होता है। एक लेप और है, चिरंजी, चिरौंजी, मुलहठी और तिल, इन तीनों को बराबर मात्रा लेकर के दुग्ध में इसको अच्छी तरह पीस लें और इसका लेप लगाएं, इससे भी बहुत अच्छा लाभ होता है। एक बहुत ही साधारण योग है जिसका हम प्रयोग करते हैं। तिल, जो सफ़ेद तिल आता है उसको ले लें, करीब पचास ग्राम, इसको भूंज लें। भूंजने के बाद बकरी के दुग्ध में, अगर बकरी का दुग्ध ना मिले तो गोदुग्ध में पीस करके और लेप लगाना चाहिए। लेप है अभ्यंग, गुड़ुचारी तैल या पिंड तैल से हल्का हल्का अभ्यंग कराना चाहिए। सिंचन, सिंचन दोष का अनुबंध दे करके, जैसे वातानुबंधी वातरक्त है तो दशमूल क्वाथ से सिंचन कराएं। यदि पित्त का अनुबंध है तो दुग्ध को पंच, दुग्ध को मुस्त परपट कोशिर चन्नोदिच नागरी है, इन द्रव्यों के माध्यम से सिद्ध कर दें दुग्ध को और उसका सिंचन करना है। यदि कफ का अनुबंध है तो खट्टी कांजी, त्रिफला क्वाथ या पंचकोल क्वाथ से सिंचन कराएं, धारा स्वेद कराएं और इन्हीं द्रव्यों से अवगाहन भी रोगी का करा सकते हैं यदि उत्तान प्रकार का वात रक्त है। यदि गंभीर धातुओं में स्थित है तो ऐसे व्यक्ति में विरेचन, स्थापन वस्ती आदि करना चाहिए। विरेचन कराने के पूर्व निश्चित रूप से आभ्यंतर स्नेहपान आपको करना पड़ेगा। इसके लिए शतावरी घृत या पंचदिग्ध घृत श्रेष्ठ है विरेचन के लिए, पूर्व स्नेह कर्म करने के लिए। सम्यक स्नेह लक्षण प्राप्त होने के बाद तीन दिन स्वेदन कराएं। स्वेदन कराने के बाद विरेचन कराएं। विरेचन करने के बाद फिर वस्तियों का प्रयोग करते हैं। वस्तियों में मुख्य रूप से निरूह बस्ती के लिए मुलैठी, गिलोय, शतावरी, हरिद्रा, दशमूल क्वाथ। पुनः मैं रिपीट कर रहा हूँ, मुलैठी, गिलोय, शतावरी, हरिद्रा और दशमूल क्वाथ, इनको प्रत्येक 30-30 ग्राम लेकर के काढ़ा बना लें, लगभग 300 ml। उसमें 50 ml गोमूत्र, गुड़चारी या पिंड तैल 50 ml, शहद 50 ml और सैंधव मिला करके निरूह बस्ती तैयार कर लें। अनुवासन बस्ती के रूप में पिंड तैल या गुड़चादी तैल का उपयोग करना चाहिए। इसमें कालबस्ती, कर्मबस्ती, योगबस्ती रोगी के आधार पर, रोगी क्रोनोसिटी के आधार पर, उपलब्धता के आधार पर आप कर सकते हैं। मैं सलाह दूंगा कि कम से कम कालबस्ती जरूर दें। कालबस्ती में प्रथम अनुवासन, फिर अनुवासन आस्थापन क्रमशः छः छः, छः दूनी बारह, एक आपने अनुवासन लगाई तेरह और लास्ट में तीन अनुवासन। इस तरीके से सोलह बस्तियों कोर्स कालबस्ती का होता है। इसका प्रयोग आपको करना है। अगर कफ का अनुबंध है तो इसमें लघु स्वरूप का वमन भी कराया जाता है। फिर वमन कराने के बाद विरेचन और वस्ती का प्रयोग आपको करना है। अगर वेदना, दाह, शूल, तोद अधिक हो तो जलौका उच्चारण के द्वारा रक्त मोक्षण कराना चाहिए। उपद्रव अधिक हो, गंभीर व्याधियों में स्थित हो तो वहाँ शिरावेद के द्वारा विरेचन कराना चाहिए, शिरावेद के द्वारा रक्त मोक्षण कराना चाहिए। लेकिन अंगों में ग्लानि हो, रुक्षता हो, उस अवस्था में रक्त मोक्षण नहीं कराना। पर मैं यहाँ स्पष्ट कर दूं, रक्त मोक्षण एक प्रमुख चिकित्सा है वात रक्त की। तो विरेचन, वस्ती, वमन आदि तो कराएं ही, लेकिन रक्त मोक्षण जरूर कराएं। इसकी चिकित्सा सिद्धांत में वाह्य लेपाभ्यंग सेको उपनाह विरेक स्थापन स्नेह पाने है गंभीरम आचरेत दोयो मुंचेद सृक सूच अलाम्बु जलौकशाह देशादेशम ब्रजे श्राव्यम श्राभि प्रचरेण वा। ये लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है। इस लाइन ऑफ ट्रीटमेंट को ध्यान में रखते हुए मैं फिर बोलता हूँ, वाह लेपाभ्यंग सेको उपनाहि वात सूर्जम विरेक स्थापन स्नेह पान है गंभीरम आचरेत दोयो मुंचेद सृक सूच अलाम्बु जलौकशाह देशादेशम ब्रजे श्राव्यम श्राभि प्रचरेण वा। तो ये पंचकर्म चिकित्सा करने के पश्चात कुछ मेरे स्वानुभूत योग हैं जिनका प्रयोग आप करें। मैं यहाँ फिर कहूँगा कि एक साथ सभी औषधियों का प्रयोग नहीं करना है। ग्यारह दिन एक का करें, फिर ग्यारह दिन एक का करें, ताकि पेशेंट को लगे कि डिफरेंट ट्रीटमेंट हमको मिल रहा है। और औषधि योग ऐसे हैं कि सभी प्रकार के जो मैं यहाँ बताऊंगा वो अनुभूत हैं, आप इनका प्रयोग करेंगे, लाभ प्राप्त कर सकेंगे। दुग्ध और गोमूत्र प्रत्येक 50-50 एम एल ले लें और का इसको सात दिन तक, प्रथम जब आपके पास रोगी आए तो सात दिन तक इसका सेवन कराएं। उसके बाद दुग्ध 50 एम एल और त्रिवृत 10 ग्राम इसका सेवन कराएं सात दिन तक, तो टोटल चौदह दिन तक का यह कोर्स हो गया। अगर आप इनका प्रयोग नहीं कराते हैं तो दुग्ध 150 मिलीलीटर, एरन तेल 30 एम एल, ये दिन में एक बार प्रातःकाल मल प्रवृत्ति जाने के बाद इसका सेवन कराएं। ये लगभग 21 दिन तक इसका सेवन कराएं। घृत भारजित हरिद्रा का भी इसमें बहुत अच्छा उपयोग है। हरिद्रा को, घृत भारजित हरिद्रा को दिन में तीन बार पाँच पाँच ग्राम की मात्रा से देना चाहिए। एक और अनुभूत योग है पिपली त्वक्वाथ 50 एम एल और 25 एम एल शहद मिला लें और इसका भी सेवन आप 21 दिन कराएं। तो दुग्ध वाला जो प्रयोग है 150 एम एल वाला 21 दिन ये कराएं, फिर 21 दिन यह कराएं। एक प्रयोग और है जो नित्य प्रतिदिन कराने योग्य है, गुड़ 20 ग्राम, हरीत की 10 ग्राम, इन दोनों को मिला करके प्रातः एवं सायं दोनों टाइम इसका प्रयोग कराना चाहिए। वर्धमान पिपली का भी उपयोग बहुत अच्छा है। प्रथम दिन एक पिपली, दूसरे दिन दो पिपली, ऐसा क्रमशः बढ़ाते हुए 10 दिन में 10 पिपली और फिर क्रमशः उसको नीचे घटाएं। लेने का तरीका है पिपली को गोदुग्ध में पीस करके लेना चाहिए। यह अत्यंत उष्ण औषधि है। मान लीजिए आपने आज पिपली पाँच दी और पेशेंट को तृष्णा, दाह, मूत्रदाह ज़्यादा ऐसे लक्षण मिले तो वहीं से आप घटाना प्रारंभ कर दें। यह आपको ध्यान में रखना है।
इसके अलावा रस योगों में रसमाणिक्य 60 मिलीग्राम, गिलोय सत्य 250 मिलीग्राम, वात रक्तांतक रस 125 मिलीग्राम। फिर मैं रिपीट करता हूँ, रसमाणिक 60 मिलीग्राम, गिलोय सत्य 250 मिलीग्राम, वात रक्तांतक रस 125 मिलीग्राम। ये एक खुराक है। ऐसी दिन में तीन बार या चार बार क्रोनिसिटी के आधार पर, एक्यूट कंडीशन के आधार पर इसको हम शहद के साथ दे सकते हैं। चोप चिन्यारी चूर्ण इसमें बहुत लाभप्रद है, एक एक चम्मच दिन में तीन बार। आरोग्यवर्धिनी और ड्रग ऑफ चॉइस यदि हम देखें तो कैशोर गुग्गुल, कैशोर गुग्गुल का भी इसमें अत्यंत उपयोगी द्रव्य है, अत्यंत उपयोगी योग है ये। अमृतादि गुग्गुल, इनमें से कोई एक मैं कहूँगा कैशोर गुग्गुल, अमृतादि गुग्गुल दो दो गोली दिन में दो बार देवें। आसो अरिष्ट में महामंजिष्ठादि क्वाथ और सारी वाद्यासव दस दस ग्राम या दस दस एम एल अर्थात ट्वेंटी एम एल हो गया, ट्वेंटी एम एल पानी मिलाएं, भोजन के बाद दोनों टाइम इसका सेवन कराना चाहिए। तो इस तरीके से कुछ योग मैंने बताए अपने अनुभूत। मैं यहाँ फिर कहूँगा कि एक साथ सभी औषधियों को नहीं देना चाहिए, रोग रोगी के आधार पर और अपने विवेक के आधार पर पेशेंट को इन योगों का प्रयोग करना चाहिए। निश्चित रूप से इन योगों से आप लाभान्वित होंगे। आपने ध्यानपूर्वक सुना, आपको बहुत-बहुत धन्यवाद और साधुवाद।